Hello friends, आज मैं आपके साथ लेके आऊँ Macroeconomics का एक और टॉपिक जिसका नाम है monetary policy versus fiscal policy. इन दोनों पॉलिसीज़ में क्या फ़र्क है, चलिए जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले monetary policy, it controls the flow of money supply और क्रेडिट इन एन इकोनॉमी। तो Monetary Policy का मेन काम क्या है? Flow of money supply, money supply के फ्लो को कंट्रोल करना या फिर क्रेडिट को, लोन को कंट्रोल करना एक इकोनॉमी में। On the other hand fiscal policy क्या है? It deals with public expenditure and public revenue. Fiscal policy का मेन काम होता है सरकारी खर्चे और सरकारी आमदनी से डील करना, मतलब सरकारी खर्चे और खर-, सरकारी आमदनी से रिलेटेड होती है। नेक्स्ट Monetary Policy में it is pursued by the central bank. तो Monetary Policy कौन बनाता है और कौन परस्यू करता है? सेंट्रल बैंक। और दूसरी तरफ Fiscal Policy कौन बनाता है और परस्यू करता है? Government. Instruments of monetary policy कौन कौन से हैं? Bank rate, repo rate, reverse repo rate, C R R, S L R, moral suasion, margin requirement of loan, etcetera etcetera. On the other hand जो Fiscal Policy है उसके इंस्ट्रूमेंट्स क्या हैं? पब्लिक एक्सपेंडिचर, पब्लिक रेवेन्यू में टैक्सेस, पब्लिक डेट एटसेट्रा। ठीक है, तीन, वैसे तो तीन ही है, पब्लिक एक्सपेंडिचर, टैक्सेस जो पब्लिक रेवेन्यू का पार्ट आ जाता है, and public debt. I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो please like, share and subscribe. Next video में मैं लेके कुछ नहीं आऊँगा क्योंकि ये टॉपिक खत्म हो गया अब। अगर वीडियो पसंद आई तो take care and have a nice day.